आपका तो नाम हम पहले ही चैरैया पासवान रखे थे, जो एक आध गो वीडियो वायरल है, आप जाकर के सोशल मीडिया पर।
चैरैया पासवान, किनको कह रहे हैं जी?
हाँ, उसी बात के चिराग भैया को कह रहे हैं।
दलित समाज के व्यक्ति था, उसको मतलब स्वर्ण समाज के लोगों ने क्या किया कि उसको पेशाब पिलाया गया। तो बताइए ये सब घटना दलितों के साथ ही क्यों होती?
ये कटोरी क्यों लिए हैं आप?
कटोरी में पैसा मांगते हैं जी, भीख।
भीख क्या है?
और का का नौकरियां खत्म हो गया तब नहीं है कुछ।
उनके पार्टी को कहा बोले हैं आवाज नहीं, पासवान नहीं है, कैसे कह रहे हैं?
वो पासवान पासवान है। अरे अरे अच्छू तो सचू दो हो गया है हमारे यहाँ, ठीक है।
कैसे?
वो पासवान नहीं है, वो पासवानों से छुआते हैं।
हाँ,
ये सरकार है, ये निकम्मी सरकार है, ये दलितों पर ध्यान नहीं दे रही है।
हाँ, हाँ।
आए दिन प्रत्येक जिला में एक सप्ताह के अंदर चार पांच दलितों की हत्या हो जा रही है।
एक बैग कहीं रोजगार मिलेगा? मैं हाँ, चौकीदारी चाहते हैं।
चौकीदारी चाहते हैं, आई ए एस वगैरह नहीं बनिएगा, आपके समाज को नहीं बनिएगा।
तो आइए देखिए, पहले।
नीतीश कुमार जब बोले थे कि अगर कोई दलित भाइयों का हत्या होती है तो उसके परिवार को एक नौकरी दिया जाएगा, लेकिन लगभग बिहार में रोजाना दर्जनों हत्याएं हो रही हैं।
समाज के बारे में सोच रहे हैं।
हाँ हाँ
पुश्तैनी धंधा पासवान समाज का चौकीदारी था, पाँच सौ रुपया वेतन से उस समय काम करता।
हाँ
अंग्रेज के अधीन तो ठीक है, पर अंग्रेजों के विरुद्ध में पासवान जाति एकत्र होकर लड़ल था, इसलिए अंग्रेजों ने चाहे जो सरकार है वो गठित करके गई थी कि वहाँ जो पुश्तैनी है वो चौकीदार सिर्फ पासवान ही रहेंगे।
हाँ।
अपना राइट्स मांगने के लिए यहाँ पे विधानसभा में नहीं जाने दे रहा है। बताइए, अगर इस देश का जो नागरिक है उसको अपना राइट्स मांगना क्या का गुनाह है क्या?
हम लोग गर्दनी बाग में है। गर्दनी बाग में देख सकते हैं काफ़ी लोग जो है धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। वैसे में कुछ लोग हैं, कुछ नेता लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात कर रहे हैं आखिर क्यों जो है धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या उद्देश्य है, क्या मांग है आप लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं आप?
हम लोग मांग यही है नीतीश सरकार से कि दलितों और O B C S C S T पर इतना शोषण हो रहा है बिहार में, अपराध मतलब रोक नहीं रहा है, कानून नाम का चीज़ भी नहीं है कोई बिहार में, लॉ एंड ऑर्डर लगता ही नहीं है कि है बिहार में।
जी,
आए दिन मान लीजिए कि दलित पीड़ित जो भी व्यक्ति है, हर एक गाँव तबका में जाइए, दलितों पर कितना शोषण हो रहा है। कहीं रेप की घटना हो रही है तो कहीं मजदूरी करवा रहा है, बंधुआ मजदूर बनवा रहा है लोग। आ मुँह में देख रहे हैं कि आए दिन एक घटना हुआ था कि दलित समाज के व्यक्ति था, उसको मतलब स्वर्ण समाज के लोगों ने क्या किया कि उसको पेशाब पिलाया गया। तो बताइए ये सब घटना दलितों के साथ ही क्यों होती है? दलित को भी जिस इस देश में जीने का अधिकार है, इस देश संविधान से चलता है, क्या है तो संविधान है तो, लेकिन पालन कहाँ हो रहा है?
संविधान है ना उसके लिए,
संविधान के लोग मान कहाँ रहे हैं? तो संविधान हम लोग यही कहेंगे नीतीश कुमार से कि मतलब कि
आखिर कैसे पालन होगा आपके अनुसार से? मान लीजिए क्या होना चाहिए?
हम यही कहेंगे नीतीश कुमार से कि मतलब जो बाबा साहब के बनाया हुआ संविधान है, जिस पर देश चलता है, उसको मैंने आप उसको लगाए है पूर्ण तरीका से, मैंने आए दिन क्यों शोषित वंचितों की आवाज़ को दबाया जा रहा है? तो यही सब देखने को मिल रहा है।
किस जाति से आप बिलोंग करते हैं?
हम पासवान जाति से बिलोंग करते हैं।
अच्छा, पासवान लोग चौकीदारी के लिए क्यों अड़े हुए हैं, क्यों चाहिए चौकीदारी आप लोग?
जी जी, पासवान लोग इसलिए देखिए हम लोग का पुश्तैनी है। मान लीजिए कि अंग्रेज आए थे उसी समय से मतलब कि इसमें पासवान की भागीदारी है, तो मान लीजिए कि हम लोग की पुश्तैनी ये जो है तो जो मतलब हम लोग का क्या है, खेती गृहस्थी है, एक चौकीदारी नौकरी मिला है, ठीक है
हाँ अरे आई ए एस भी है, आई ए एस है, बी पी एस सी का एग्जाम है, काफ़ी सारे बड़े बड़े अच्छे अच्छे एग्जाम है, पासवान समाज उसमें भी तो जा सकता है।
है, लेकिन हम लोग का पुश्तैनी सम जो है नौकरी मिला हुआ है, तो मान लीजिए कि सरकार इसको ख़त्म कर रही है, इसके लिए हम लोग आए दिन मतलब इस पर मतलब आवाज़ उठा रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, आने वाले भविष्य में हम हमारे आने वाली पीढ़ी के लिए दिक्कत होगा, इसलिए हम लोग आंदोलन कर रहे हैं।
हाँ हाँ, आप ही के आप ही के आप ही की जाति से बिलोंग करते हैं चिराग पासवान, वो तो आवाज़ें नहीं उठा रहे हैं।
जी जी चिराग पासवान को चिराग पासवान बड़े भाई है, लेकिन उनको क्या है कि कुछ कमियां है उसमें कि अपने समाज की मतलब जो मांग है उनको उठाते नहीं है। ये जो है कि दूसरे के कहलावा बहकावे में रहते हैं।
अपने समाज का मांग नहीं उठा पा रहे हैं।
हाँ, इसमें कमी है क्योंकि जनता ने इनको वोट दिया है, पासवान समाज भी इनको वोट दिया है, लेकिन अपने समाज की बातों को सदन में नहीं उठा रहे हैं, ये बहुत दुर्भाग्य की बात है।
क्या, क्या कहिएगा आप लोग, कहाँ तक
देखिए, हम लोग इसलिए आए हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं क्योंकि जो सरकार है ये निकम्मी सरकार है, ये दलितों पर ध्यान नहीं दे रही है।
हाँ हाँ,
आए दिन प्रत्येक जिला में एक सप्ताह के अंदर चार पांच दलितों की हत्या हो जा रही है, उसके बावजूद भी ये सरकार उन लोग पर जोर नहीं दे रही है। बोल रही है कि हम दलितों की सरकार है, दलित के हित हित में कार्य करेंगे, पर एक भी कार्य जो दलितों के हित में कार्य सरकार नहीं कर रही है। ये सरकार जो है गूंगी बहरी की सरकार हो रही है।
कौन बी जे पी जो कौन है?
ये जो जो सरकार अभी चल रही है नीतीश कुमार का, नीतीश कुमार बयान देते हैं कि हम दलितों के उत्थान के लिए कार्य करेंगे, पर दलितों के उत्थान के लिए एक भी कार्य नहीं हो रहा है।
दलित बनाए ना जी, मरकज वगैरह सब और सब बहुत सारे बनाए थे यहाँ पर, दलित एस सी एस टी को बनाए हुए थे।
क्या चीज एस सी एस टी के बना रहे हैं, सिर्फ वो एक मुद्दा हो जाए, पर दलितों की आए दिन हत्याएं हो रही है, पासवान समाज की हत्याएं हो रही है। जो अरवल में चौकीदार के लिए है वो पूर्वजों की पूर्वजों की देन है हमारी, जो उसको आ, आ, आ रही है उसको सदियों से आने दीजिए।
अरे तो पूर्वजों में तो अंग्रेज, पूर्वजों में पूर्वज यहाँ से आज से सौ साल पहले तो अंग्रेज अंग्रेज के हम लोग अधीन थे ना।
अंग्रेज के अधीन तो ठीक है, पर अंग्रेजों के विरोध में पासवान जाति एकत्र होकर लड़ल था, इसलिए अंग्रेजों ने चाहे जो सरकार है वो गठित करके गई थी कि वहाँ जो पुश्तैनी है वो चौकीदार सिर्फ पासवान ही रहेंगे, क्योंकि हर एक जिला में घूम कर देख लीजिएगा पासवान गांव के बाहर बसते हैं।
हाँ,
इसका ये कारण है कि पासवान गांव की रक्षा करते हैं, इसलिए चौकीदारी जो है पासवान को सौंप देनी चाहिए।
तो क्या आप लोग आई ए एस नहीं बनिएगा, पी सी एस का एग्जाम नहीं निकालिएगा फिर?
देखिए, बनेंगे बनेंगे, पर जो हमको हक अधिकार है भाई उसको हम छोड़ देंगे?
हाँ ना,
उसको छोड़ेंगे तो नहीं ना है? उसको हक अधिकार लेते हुए ये नहीं कि हम I S I P S बन गए तो क्या चौकीदारी बिहार पुलिस के जॉब छोड़ देंगे? नहीं।
कहाँ आपके नेता आवाज उठा पा रहे हैं चिराग पासवान?
चिराग पासवान नहीं आवाज उठा रहे हैं, पर वो चिराग पासवान ध्यान दे दें कि आने वाली विधानसभा में हमको उनको क्या से क्या जवाब देंगे, ये सरकार भी समझ ले।
संसद में तो पाँच को भेज ना दिए उनका जी।
भेज दिए वो अलग बात है, पर हम लोग किस मकसद से भेजते हैं वो मकसद हम लोग को स्पष्ट दिखाई दे दिया चिराग पासवान में कि चिराग पासवान हम लोग को कुछ करने वाले नहीं है, वो स्वर्ण के नेता हो गए हैं।
चलिए देख सकते हैं, क्या कहिएगा आप लोग, कहाँ तक आप लोग प्रदर्शन करते रहेंगे?
देखिए, देश में अभी भी गरीबी और अमीरी के बीच जो खाई है उसके खिलाफ लड़ाई है। आर्थिक समानता समानता के खिलाफ लड़ाई है, सामाजिक समानता और समानता के खिलाफ लड़ाई है। आप अगर ग्राउंड स्तर पर जाइएगा तो अभी भी गरीबों के साथ लगातार अन्याय होता है, हत्या होता है, बलात्कार होता है और उसके खिलाफ सरकार के कानों तक जू नहीं रखती है। तो आज उसके खिलाफ में विधानसभा मार्च था chandrashekhar azad ravan के आह्वान पर, और हम सब विधानसभा के कूच करने के लिए आए हुए हैं, लाठी डंडे खाने के लिए तैयार है अपने लोगों के लिए। और हमें लगता है कि सरकार को सिर्फ अमीरों से मतलब है, गरीबों से मतलब नहीं है। अगर गरीबों से मतलब, क्योंकि नीतीश कुमार जब बोले थे कि अगर कोई दलित भाइयों का हत्या होती है तो उसके परिवार को एक नौकरी दिया जाएगा, लेकिन लगभग बिहार में रोज़ाना दर्जनों हत्याएं हो रही हैं दलितों महादलितों की, लेकिन उनके संरक्षण में, उनकी हिफाजत के लिए सरकार कोई काम नहीं कर रही है।
क्यों नहीं मतलब है? कैसे?
लड़ाई उसके खिलाफ है, सरकार के वादा खिलाफी के खिलाफ लड़ाई है। अब किसानों के देखिए बदतर स्थिति है, आज खेत में पानी नहीं है, किसानों के खाद मुहैया नहीं कराए जा रहे हैं। तो किसानों की लड़ाई है, छात्र नौजवानों की लड़ाई है, मजदूरों की लड़ाई है। आज मजदूर तबका सोच नहीं सकता है कि अपने बाल बच्चों को हमारा पटना जैसे शहरों में पढ़ा सके।
आप लोग लड़ाई जारी रखेंगे।
एकदम लड़ाई जारी रहेगा, लाठी खाएंगे, गोली खाएंगे सब।
देख सकते हैं, देख सकते हैं काफी जो लोग जो हैं धरना प्रदर्शन में शामिल हैं। क्या कहें, देखिए एक अलग तरीके से जो है यहाँ पर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इधर थोड़ा आइएगा, क्या कहते हैं, क्या क्या ही किए हुए हैं, पूरा ये बोरा वोरा पहने हुए हैं,
देखिए ना, चौकीदारी छीनला के बाद जो है सो हम भिखारी बन गए हैं।
भिखारी बन गए हैं।
तब के कटोरा आपको नहीं दिख रहा है, ये बोरा नहीं दिख रहा है, इसमें कूड़ा चुनते हैं।
<laughs> कैसे भिखारी बन गए महाराज?
पहले हम लोग के पर परिवार में चौकीदारी था, समाज के लोग को चौकीदारी था, तो उससे हम लोग का भोजन, पढ़ाई लिखाई सब कुछ चलता था।
हाँ हाँ हाँ,
अब कह रहे हैं कि हम वो बिहार राज्य के सरकार जैसे हमरा के बुझबे न कलको, तो हम परिवार के समाज के सरकार की बुझियौ।
अरे तो मोदी
अब तू जो कटोरा लेके चाहे तू कमो चाहे जो कर, आ बताइए ना, एक बैग कहीं रोजगार मिलेगा? नहीं।
chaukidari चाहते हैं,
हाँ, चौकीदारी चाहते हैं।
आई ए एस वगैरह नहीं बनिएगा, आपके समाज को नहीं बनाइएगा।
तो आइए देखिए पहले।
भाई साहब, आप आप तो बता रहे हैं आई ए एस नहीं बनिएगा।
हाँ हाँ
जब अंग्रेजों के ज़माना से पासवान समाज पाँच सौ रुपया में काम करता था, उसमें आपको अच्छा लगता था।
हाँ हाँ, अरे आपने नेता को जिताकर पांच सौ सांसद भेजे हैं चिराग पासवान के पार्टी को, कहाँ बोले हैं आवाज?
जब आप पच्चीस तो पासवान पासवान है।
नहीं, पासवान नहीं है, कैसे कह रहे हैं,
अरे अरे अच्छू तो सचू दो हो गया है हमारे यहाँ, ठीक है।
कैसे?
वो पासवान नहीं है, वह पासवानों से छुआते हैं।
हाँ हाँ,
चिराग पासवान पासवान है।
कैसे कह सकते हैं आप इतना बड़ा आरोप?
क्या लग रहा है कोई क्या को योजना बना है पासवान के लिए या दलित समाज के लिए, बहुजन के लिए?
रामविलास रामविलास जी बनवाए थे ना जी,
रामविलास जी बनाए थे, आदरणीय पूजनीय है वो।
उनके लड़के हैं।
लड़के कैसे कह रहे हैं, उनके माता जी कौन है, किस समाज से है?
हाँ हाँ, उनके पिताजी किस समाज से हैं?
तो विचारधारा तो वही ना रहेगा। अरे आर एस एस के गोद में बैठ गया जाकर के वो,
तो पिताजी जिस समाज से उसी समाज से ना उनके लड़के कहेंगे।
तो काहे नहीं हमारे समाज के बारे में सोच रहे हैं।
हाँ हाँ
पुश्तैनी धंधा पासवान समाज का चौकीदारी था, पाँच सौ रुपया वेतन से उस समय काम करता था अंग्रेजों के समय से, ठीक है।
हाँ हाँ, अब पुश्तैनी पहले जमींदारी लोग कर रहे थे सवर्ण जाति के, तो आप दे दीजिएगा जमीन सब उनको।
श्रीमान मैं आपसे आग्रह करता हूं, आप पूरे बिहार भ्रमण करके देख लीजिए, दो कट्ठा जमीन भी किसी व्यक्ति का खास नहीं है।
हाँ हाँ,
निज जमीन नहीं है, वो भी बिहार सरकार में बसा हुआ है।
हाँ,
हमारा जमीन नहीं है, नाला ढोड़ा पे बसे हुए हैं। ये व्यक्ति जो दिखा रहा है आपके समाज के सामने आईना दिखा रहा है सरकार को, ये गलत नहीं दिखा रहा है।
पहले थे चौकीदार, अब बन गए हैं, ये क्या लिखे है जी,
भिखारी मनीष पासवान।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल भिखारी बना दिया है भैया।
भिखारी मनीष पासवान। पहले थे चौकीदार, अब बन गए हैं भिखारी मनीष पासवान।
दलित महादलित करके आपने हम लोगों को बांटा, वहां भी भागीदारी पासवान को काट दिया।
हाँ हाँ हम्म
आप कहाँ कहाँ शोषण करोगे?
आज तो दलित महादलित सब मिला के दस से पंद्रह परसेंट है ना जी।
केवल वोट।
आप लोग कहा नहीं, कहा किस लिए वोट देकर मुख्यमंत्री बनाए थे?
यही तो दो हज़ार पच्चीस में दिखाना है हम पासवानों को कि हम आंख मूंद करके लोकसभा में चुनाव में और समाज को हमने ठगा,
हाँ हम्म हाँ
यह समाज को दिखाना चाह रहे हैं। और हम लोग बहुत तेज आंदोलन और होगा और दो हज़ार पच्चीस में आदरणीय चिराग पासवान को झुकना पड़ेगा और पासवानों को मान को मांगना पड़ेगा।
ये कटोरी क्यों लिए हैं आप?
कटोरी में पैसा मांगते हैं जी, भीख।
भीख क्या है?
और का का नौकरिया खत्म हो गया तब नहीं है कुछ खाने उने के लिए, कपड़ों नहीं है, दीजिएगा अपना कपड़ा।
घरों नहीं है, जमीनों नहीं है, क्या करेगा?
अच्छा, नीतीश कुमार जी देंगे।
हाँ तो नीतीश कुमार जी नहीं दे रहे तब नहीं है है, दे देंगे तो हम कपड़ा पहन लेंगे, वो अपना हाथ से अगर हमको दे दिए।
बिहार के मुख्यमंत्री हैं।
हाँ ऐसे ही रहिएगा
हाँ हाँ, ऐसे ही रहेंगे जब तक आंदोलन चलेगा।
कब तक? आप ऐसे ही रहिएगा आप?
जब तक हम लोग का मांग जो है सो माना नहीं जाता है तब तक ऐसे ही रहेंगे।
हम्म पूरा आप अपना वेशभूषा ही बदल दिए हैं धरना प्रदर्शन करने के लिए।
ये धरना प्रदर्शन करने के लिए वेशभूषा नहीं है जी, ये सच्चाई है।
हाँ हाँ
अब जो हमारे पर परिवार के लोग थे उनको चौकीदारी था, अब उनके पास पैसा है ही नहीं तो हमको कपड़ा कहाँ से देंगे, पढ़ाएंगे कहाँ से, हम कहाँ से आई ए एस बनेंगे और कहाँ से जैसे पी सी एस बनेंगे, कहाँ से दरोगा बनेंगे।
हाँ हम्म हम्म चलिए, कहाँ से है मनीष जी आप?
हम सीतामढ़ी से है और छात्र राजद के हम सह प्रभारी हैं वहाँ के,
हाँ अच्छा, देखिए छात्र राजद के क्या प्रभारी?
लेकिन फिर भी जो है चिराग भैया को वोट दिए थे जात के नाम पे।
हाँ बताइए, जात के नाम पर वोट दिए थे?
हाँ, अभी ना प्रभारी बने हैं, पहले नहीं थे।
हाँ राजद के आप छात्र नेता हैं, आप वोट दिए थे चिराग पासवान को।
हाँ जी, नहीं पहले प्रभारी नहीं थे तब दिए थे।
हाँ आप राजद के प्रभारी बन गए हैं, आप नहीं देंगे।
हाँ, तो आप कैसे देंगे? नहीं देंगे।
चलिए देखिए, मनीष जी सीतामढ़ी से आए हुए थे, आज जो है इन पर लिखे हुए हैं, पहले थे हम चौकीदार, अब बन गए हैं मनीष कुमार जो है भिखार। तो कहने के तो जो है कहने के जो इस तरह के जो है प्रदर्शन करके जो है दिखाना चाह रहे हैं लोग कि जो चौकीदारी प्रथा था, जो पासवान जाति को जो लोग कर रहे थे, उनको जो है ये बरकरार रखा जाए।
शर्म होगा ना तो जितना देख रहे हैं हमारे समाज और जात के लोग कितना धूप में जैसे कहाँ कहाँ से आए हैं, इतना परेशान करने की जरूरत नहीं है।
हाँ
नीतीश चाचा से आप मिले हैं, आपके बात का कोई वैल्यू नहीं है तो आप समर्थन वापस लीजिए ना।
आपका तो नाम हम पहले ही चैरैया पासवान रखे थे, जो एक आध गो वीडियो वायरल है, आप जाकर के सोशल मीडिया पर, हाँ उसी बात के चिराग भैया को कह रहे हैं।
चैरैया पासवान किनको कह रहे हैं जी? मानहानि के केस हो जाएगा आपको,
केस हो जाएगा तो क्या होगा, अभी भिखारी है, कम से कम जेल में तो खाना मिलेगा, हाँ और बढ़िया व्यवस्था हो जाएगा।
जेल में। अच्छा, जीवन भर डाल देंगे,
तो जेल में डालेंगे तो खाना ना मिलेगा जी।
एन एस ए लगा देंगे। चिराग पासवान चैरैया पासवान कह रहे हैं तो।
एन एस ए काहे लगा देंगे? वो देश है, वो राज्य है, वो एक वो व्यक्ति है।
हाँ, देशभक्त ना है वो।
हम भी देशभक्त है, हम समाज भक्त है, परिवार भक्त है, हमसे बड़ा देशभक्त कोई नहीं है।
हाँ, कोई नहीं है।
जो अपने जात का परिवार का नहीं हुआ वो किसी का कैसे हो सकता है, बताइए भैया।
हाँ
जो अपने परिवार का जात का नहीं हुआ,
नहीं हो सकता। हम लोगों ने आंख बंद करके विश्वास किया था।
हम्म चलिए देख सकते हैं।
पहले परिवार फिर जात फिर समाज, अंतिम में ना देश है, राज्य है।
हाँ चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद मनीष जी। और चौकीदारी के लिए काफ़ी लोग जो है धरना प्रदर्शन और तमाम जो है एस सी एस टी, क्या कहिएगा आप लोग किस तरह से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो इस देशवासियों को जय भीम बोलना चाहूँगा मैं, जय भीम जय संविधान।
जी
इस धरना प्रदर्शन के देखिए, इस जो बिहार है ना, बिहार का सीन ऐसा हो गया प्रेजेंट टाइम में, ये जो सरकार में कि मतलब आ, क्या बोलते हैं, जो राजनीति सॉरी क्या बोलते हैं, जो प्रशासनिक व्यवस्था है पूरा तरीका से खराब हो गया है। एस टी एस सी का मतलब कोई भी न्यायालय में जाता है, पुलिस स्टेशन में जाता है, तो S T S C का एस टी एस सी का आवाज़ को मतलब दबा दिया जाता है। वहाँ पे वो लगाना पड़ जाता है कि मतलब कोई तुम्हारा पहचान वाला आएगा तब तुम्हारा रिपोर्ट लिखेंगे। ऐसा मेरे साथ भी हुआ है। तो तो बिहार में हम यही बोलना चाहेंगे सरकार से कि यहाँ के जो राजनीति सॉरी यहाँ के जो कानूनी व्यवस्था है, जो यहाँ के प्रशासनिक व्यवस्था है, इसको सुधार किया जाए। अभी देखिए सरकार, देखिए हम लोग को अपना राइट्स मांगने के लिए यहाँ पे विधानसभा में नहीं जाने दे रहा है। बताइए, अगर इस देश का जो नागरिक है उसको अपना राइट्स मांगना क्या का गुनाह है क्या? आप बताइए सर एक बात, इस देश में जो नागरिक है वो अपना राइट्स मांग रहा है, उसके ऊपर गुनाह है क्या?
नहीं,
अभी गेट बंद कर रखा है यहाँ के गवर्नमेंट। अब क्या बोलना चाहें गवर्नमेंट में? पूरा तरीका से मतलब यहाँ का ऐसा स्थिति हो गया है मेरा इस राज्य का कि एस टी एस सी का पूरा एकदम मतलब हम लोग कुछ समझता ही नहीं कहीं भी।
किस जाति से बिलोंग करते हैं आप?
हम तो रविदास जाति से हैं, एस सी से। हाँ,
ये चौकीदारी प्रथा जो था इस पर क्या कहिएगा आप लोग?
chaukidari प्रथा पे क्या करेंगे? नहीं, इसमें इसमें हम कुछ नहीं बोलना चाहेंगे, इसके बारे में हमको पता नहीं अभी।
बहुत बहुत धन्यवाद।